पाकिस्तान और वेस्टेंडीज के दर्म्यान मुक्तसर फॉर्मेट की सिरीज मुतिवक्ते है जिसके लिए पी सीबी और क्रिकेट वेस्टेंडीज मिलकर दिसंबर में दौरे की खत्मी शेडियूलिक पर काम कर रही है और जराय का दावा है कि इस पापत जल्दी एलान कर दिया जाएगा वाजर है कि पाकिस्तान के दौरे पर आने वाली मेहमान टीम तीन वन डे और तीन में बहुत शौक से खेला और देखा जाता है लेकिन कि आप जानते हैं कि आई सी सी टीट्वेंटी क्रिकेट की सबसे ज्यादा फुलुत शकल है और टीट्वेंटी वर्ल्ड कप के कुछ रिकॉर्स ऐसे जो अब तक तूट नहीं सके टीट्वेंटी वर्ल कप की तारीख मे सबसे कम गैंदो पर सेंचरी बनाने का रिकॉर्ड जुनुबी अफ्रीका के बल्लेबास डेविट मिलर के पास है जो इनोंने 2017 में बंगलादेश के खिलाव के खेलते हुए बनाया था इस मैश में डेविट मिलर ने 35 गैंदो पर 100 रंस बनाये थे T20 वर्ल कप में सबसे पहले 33 सेंचरी बनाने का रिकॉर्ड जमाइका के माया नाज पल्लेबास और पागिसानियों के हर्दल अजीज क्रिस गेल के पास है क्रिस गेल ने 2016 में इंगलेंड के खेलते हुए सिर्फ 48 गैंदो पर अपनी सेंचरी मुकमल करके T20 वर्ल कप का पहल सबसे ज्यादा रिकॉर्ड काइम किया था T20 फॉर्मिंट में 33 50 बनाने का रिकॉर्ड भारत की अवराज सिंग के पास है जो इन्होंने 2007 में इंगलेंड के खेलते हुए स्कॉर की थी 2007 में ICC वर्ल ट्वंटी ट्वंटी के पताही ग्रूप मैच में इंगलेंड के खेलते सबसे ज्यादा विक्ते लेने का रिकॉर्ड अब बंगलादेश के शकी बुलहसन के पास है जो इन्होंने 39 मैचेज में 117 विक्ते लेकर काइम किया है इससे कबली रिकॉर्ड सिरलंका के लेसित मिलिंगा के पास था पीजबॉलर मलिंगा ने अपने 2006 से 2020 पर मुहीत 14 साला केरियर में 84 मैचेज में 107 विक्ते सबसे ज्यादा मार्जन के साथ फता क्रिकेट ऐसा खेल है जिसमें फक्रत एक रंस भी आपको जीत से हमकनार कर सकता है लेकिन जब यही फता कहीं सो गुना ज्यादा रंस से हो तो पिर इस फता का लुट्फ दोबाला हो जाता है ऐसा ही एक रिकॉर्ड सिननका के पास भी है जो किन होने 2007 में कीनिया के साथ केलते हुए काइम किया था 2007 के सियादगार मैच में सिननकन ने पहले बैटिंग करते हुए कीनिया को 6 विक्तों के नुकसान पर 200 सार फ्रंस का हदब दिया लेकिन जब कीनिया के बल्ले बास पिच पर आये तो इसे ननकन बॉलर्स ने इन्हें ज्यादा देर विक्त पर रुक ने नहीं दिया और कीनिया 10 विक्तों के नुकसान पर महस 88 रंस ही बना सका न्यूजिलेंड ने भारत एक तरफा मुकाबले में 8 विक्तों से शिकर्स दे दी ICC Men Street 20 World Cup 2021 के सूपर 12 मरहले के ग्रूप 2 के हम मैच में न्यूजिलेंड ने भारत को एक तरफा मुकाबले के बाद 8 विक्तों से शिकर्से दी QVs ने भारत की जानिब से दिया गया हदव 15 वे ओवर में 8 विक्तों के नुकसान पर हासिल कर लिया तुबई में खेले जा रहे इस मैच में न्यूजिलेंड की पहनी विक्त 24 रंस पर गिर गई जब मार्टन कैप्टल 20 रंस बना कर आउट हुए थे न्यूजिलेंड को दूसरा नुकसान ड्रेल मिचल की सूरत में 96 के स्कॉर पर उठाना पड़ा जहां वो 49 रंस बना कर पविनियन लोटे ताहम इसके बाद न्यूजिलेंड को दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा इससे कबल भारत ने न्यूजिलेंड को जीट के लिए 111 रंस का खड़ दिया था तुबही क्रिकिट स्टेडियम में खेले जाने वाले इस मैच में न्यूजिलेंड के कप्तान केनव मिलसन ने टॉस जीट कर भारत को पहले बैटिंग की दावत दी न्यूजिलेंड के बॉलर्स ने बॉलिंग करते हुए भारती बल्ले बाजों को कुल कर खेलने ना दिया और वकफे वकफे के साथ विक्टें लेते रहे वर्ल्ड कप में अपना पहला मैच केलने वाले अशान कशन ओपनर आय और चार रंस बनाकर आउट हुए जबके अलराईवल सिर्फ 18 रंस बना सके रोहिच शर्मा के बल्ले ने रंस उगलना शुरू ही किये थे कि वो 14 रंस बनाकर एश सोडी की गैंट पर कैच आउट हुए भारत को चोथा नुकसान कप्तान और सफ़े अवल के बैट्समैन विरात कोली की सूरत में हुआ जो बड़ा शार्ट लगाने की कोशिश करते हुए बाउंडरी पर कैच दे बैठे उन्होंने सिर्फ 9 रंस बनाये थे रिशप पंत भी ज्यादा ना चल सके और 12 रंस बनाकर एडम मिलन की गैंट पर क्लीम बोल्ड हो गए जिसके ब साथ ही आधी भारती टीम सिर्फ सत्तर के मजमुए पर पविलियन लोड गई थी हार्दीक पांडिया और अविंद्रा जदे जाने 23 और 26 रंस के साथ कुछ मुझाहमत की जिसके बाइज भारती टीम बामुश्किल 100 रंस बनाने में कामियाब हुई थी भारती टीम ने मुकररा 20 ओवर्स में 7 विक्टों के नुकसान पर 110 रंस बनाये थे न्यूजलेंड की जानिब से ट्रेनेट बॉलिड ने बहतरीन बॉलिंग का मुझाहरा करते हुए 20 रंस के इवर्स तीन विक्टे ली जबके एश सोडी भी दो विक्टे लेने में कामियाब रहे श्वेवखतर से बत्तमीजी पर डाक्टर नुमान नयाज पर पाबंदी पढ़ाने के लिए में जबानी के फराइस सनामीर और डेविट ग्रोवर को सौंप दिये हैं स्पोर्स राउंड अप से अब तक के लिए इतना ही मजीद खेलोगी हबरे जानने के लिए देखते रहें देसी टीवी यूएसे या पर विजिट करें हमारी वेबसाइट और क्लिक करें हमारी लिंक टुरी और सोचल मीडिया के लिए हमें दू दुनिया को देखिए अल्ला हाफेज